बिग बॉस के घर में हो गई है प्यार की लहर की शिरुवात जी हां बिग बॉस के घर में आ गई है सनी लियोणी विकिन कब ओर एपिसोड के दोरान बिग बॉस 14 के घर के अंदर प्यार के लहर चल पड़ी है शो में सनी लियोन ने गेस्ट के तोर पर एंट्रि मार ली है इस दिन जहां अजास खान को पवित्रा पुनिया के लिए अपनी भावनाओं को स्वेकार करते हुए देखा गया था वही अली गोनी को जस्मीन भसीन को प्रपोस करते हुए शादी का प्रस्ताव देते हुए देखा गया होस्ट सल्मान खान ने सनी का शो में स्वागत किया और उनके साथ कुछ मज़ेदार गाने भी गया जल्द ही हमने उन्हें डॉक्टर सनी के रूप में घर के अंदर देख लिया है सभी प्रतियोगियों को नए साल की शुब कामनाई देने के बाद उन्होंने उन्हें एक एक करके यानि सल्मान ने सब को चेक अप के लिए उनके पास आने को कहा एजाज चेक अप पर जाने वाले थे और वो ऐसे प्रतियोगी थे जो उन्हें चेक अप कराना ही था उनके होटबीट चेक करने के लहाद सनी ने मजाकिया लहजे में कहा कि दिल की भीमारी है आपको मुझसे ECG करानी होगी एक मौ के सीजी करने के बाद सनी ने उन्हें एक पेपर दिखाया जिसमें हर एक पॉइन पर पवित्रा का नाम है इसके बाद एजाद ने कहा ये सचाई है मेरे दिल के हर धरकन पवित्रा के लिए है मैं वास्तों में उसे मस कर रहा हूँ और चाहता हूँ कि मैं उसके साथ रहूं। पवित्रा और इजाज बिग बॉस 14 के घर के अंदर मिले और उनके बीच एक special bond बन गया था। पवित्रा ने अक्सर अपनी भावनाओं को कबूल किया लेकिन इजाज जादातर बार यही कहता था कि वो लोगों से भावनात्मक से डरता है। उनके अलाज के रूप में सनी ने अजाज को पवित्रा के लिए अपनी भावनाओं को खुल कर बताने के लिए कहा। इसके बाद शर्माते हुए इजाज ने कहा हाई पावी हैपी न्यू यर तुम्हें बहुत याद करता हूं मुझे लगता है कि मुझे तु के लिए फाइट भी करनी है पवित्रा के ट्विटर अकाउंट को उनकी टीम ने सभाला एक वीडियो को रिट्वीट किया गया जिसमें अजाज को अपनी भावनाओं को स्विकार करते हुए दिखा जा सकता है पवित्रा की टीम द्वारा हैंडल के जाने वाले उनके ट्व लेकिन मज़ेदार बना दिया ये खोशित करने के बाद कि अली कभी भी अपनी भावनाओं को स्विकार नहीं करता है जबकि जैसमीन करती हैं सनी ने अली को एक घुटने पर आकर और जैसमीन को प्रपोस करने के लिए कहा अपने हाथ में एक लाल उरंग के दिल के साथ अल ये खेल चल रहा है प्यार मुहबबत का देखिए कहां तक चलता है और कब थमता है देखते रहे हैं बिगस किन सब्सक्राइब कीजिए और वेल आइकन दबाई